गुड मॉर्निंग स्टूडेंट जैसा कि हमने अपने पहले वीडियो में lesson number ten Haldi's adventure इसके एक्सरसाइज इसके लेसन को हमने पढ़ लिया और आज हम इसके new words read and write को हम देखेंगे। तो देखिए सबसे पहले न्यू वर्ड्स में one two three four five five words जो दिए हुए उसको हमको हिंदी में समझना है। तो देखिए यहाँ पे न्यू वर्ड्स दिया हुआ है, जैसे new words surprised surprised means क्या होता है? हैरान होना। जब हम किसी चीज़ को देखते हैं अचानक से तो हम सरप्राइज्ड हो जाते हैं मतलब हैरान हो जाते हैं। सेकंड है एडवेंचर। एडवेंचर मीन्स होता है साहसिक या रोमांचक, ठीक है। उसके बाद थर्ड है वंडरफुल। वंडरफुल मीन होता है अनोखा या आश्चर्यचकित। स्टार, स्टार मतलब होता है तारे। उसके बाद है when ever. When ever का मीन्स होता है जिस समय भी। उसके बाद देखिए सेकंड क्या दिया हुआ है, read and write. Read the story carefully and answer the question. Write the name whose picture is given below, है ना। तो ये किसकी पिक्चर है, है ना, ये किसकी पिक्चर है, ये एक गर्ल की पिक्चर है ना। तो यहाँ पे G I R L girl की इमेज है ना। ये किसकी इमेज है, ये है जिराफ की। तो G I A G I R A double F E giraffe, ठीक है। सेकंड है complete the dialogues. What do you do in the school, मतलब जिराफ पूछ रहा है what do you do in the school. तो यहाँ पे आंसर आएगा I study, I study in school, मतलब मैं स्कूल में पढ़ाई करती हूँ, है ना। थर्ड है write whether the given statement is true और फॉल्स, मतलब यहाँ पे ट्रू और फॉल्स देखना है, क्या इस स्टोरी में सच थी और क्या गलत था, उसको हमको यहाँ पे नोट करना है, मतलब ट्रू और फॉल्स में देखना है। तो फर्स्ट क्या दिया था, giraffe had a book in his hand, है ना, क्या जिराफ के हाथ में बुक था, तो ये ट्रू है। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे हम true, T R U E true. उसके बाद सेकंड है Haldi was surprised and happy to meet Smiley. तो हल्दी जो रहती है वो सचमुच में स्माइली मतलब जिराफ को देखकर क्या हो जाती है, खुश हो जाती है, है ना। तो यहाँ भी आएगा true, T R U E true.
थर्ड है Haldi reach the playground quickly, तो हल्दी जल्दी से प्लेग्राउंड पहुँच जाती है जिराफ के पीठ पे बैठकर, तो ये भी आ जाएगा true, T R U E true. Fourth है the giraffe took the girl to school on his back, तो अपने पीठ पर बैठाकर जिराफ उसको स्कूल पहुंचाता है, तो ये भी ट्रू ही है। फिफ्थ है the giraffe attend the school with her, तो जिराफ हल्दी के साथ स्कूल को अटेंड करता है क्या? नहीं, वो तो हल्दी को वहाँ स्कूल के प्लेग्राउंड में छोड़कर चला जाता है, तो यहाँ पे आएगा false, F A L S E false. उसके बाद देखो फोर्थ नंबर क्या दिया हुआ है, वेयर वॉज हल्दी गोइंग, है ना, हल्दी कहाँ जा रही थी। तो इसमें देखिए यहाँ पे where was Haldi going, Haldi कहाँ जा रही थी। आंसर है Haldi was going to the school, Haldi कहाँ जा रही थी? हल्दी स्कूल को जा रही थी। फिफ्थ है whom did she meet on the way, वह रास्ते में किससे मिली। इसका आंसर है she met a giraffe on the way, मतलब वो रास्ते में जिराफ से मिली। फिफ्थ है why was the name of the giraffe Smiley, है ना, जिराफ का नाम स्माइली क्यों था। तो आंसर है giraffe name was Smiley because whoever see him they smile, मतलब जिराफ का नाम स्माइली इसलिए था क्योंकि उसे जो भी देखता था वह मुस्कुरा जाता, मुस्कुरा देता था, इसलिए उसका नाम स्माइली था। सातवां है डज स्माइली लव बुक्स, क्या स्माइली को पुस्तकें पसंद थी? तो स्माइली को पुस्तकें पसंद थी, तो यस, हाँ। Who said this, किसने कहा? I am sorry to stay, किसने कहा? I am sorry to stay. Haldi to giraffe, है ना, हल्दी ने जिराफ से कहा। कब कहती है कि जब वो स्कूल जाने के लिए लेट होते रहती है तो उससे बात नहीं कर पाती, तब ये सेंटेंस को वो कहती है ना। बी है whenever you see me you will smile, ये किसने कहा? जिराफ ने हल्दी से कहा, है ना। कब? जब हल्दी उसे देखकर बोलती है कि तुम्हारा नाम स्माइली क्यों, तब। थर्ड है I love book to, ये भी जिराफ ने हल्दी से कहा कि मुझे बुक पढ़ना पसंद है। थर्ड है से लाउडली, ऊंचे स्वर में बोलो, जिराफ।
Walked, smiled, glass, stare, whenever, surprised, Wednesday, riches, turned, wonderful, adventure. Let's talk, चलो बातें करें। Whom did Haldi meet while going to school? पाठशाला जाते वक्त हल्दी किससे मिली? तो इसका आंसर आएगा Haldi met giraffe going to school, है ना। हल्दी स्कूल जाते समय जिराफ से मिली। Describe how the giraffe was looking, है ना, जिराफ कैसे दिख रहा था। Thank you.